नमस्कार दोस्तों, welcome to BYJU'S government exam prep. दोस्तों आज हम लोग डेली करंट अफेयर में डिस्कस करने वाले हैं 8 दिसंबर यानी 8 दिसंबर 2020 के समाचार पत्रों में से, जो कि आपके आगामी परीक्षाएँ जो SSC, CHSL, Delhi police, railway, RRB, NTPC, Bihar SI, other state services competition में यह हेल्प करेगा। तो आइए दोस्तों एक एक करके चर्चा करते हैं। आज के राष्ट्रीय मामलों में पहली खबर है Gwalior the historical city of Madhya Pradesh Orchha included in the list of UNESCO world heritage site. दोस्तों ये हमारे लिए गर्व की बात है, हमारे देश के लिए, कि मध्य प्रदेश के ग्वालियर और ओरछा को यूनेस्को, जैसा कि इसके बारे में आप लोगों को कई बार बता चुका हूं, United Nation Educational Scientific Cultural Organisation, तो यह जो है urban landscape city programme के तहत विश्व धरोहर की सूची में इसे शामिल किया गया है। यूनेस्को अब ग्वालियर और ओरछा के ऐतिहासिक स्थलों को बेहतर बनाने तथा उसकी खूबसूरती निखारने के लिए पर्यटन विभाग के साथ मिलकर मास्टर प्लान तैयार करेगा। दोस्तों साल 2021 में यूनेस्को की टीम मध्य प्रदेश आएगी और यहाँ की धरोहर संपदा को देखकर मास्टर प्लान तैयार करेगी। तो यह काफी महत्वपूर्ण हो जाता है। देखिए यहाँ पर आपको सीधे-सीधे आपसे प्रश्न पूछेगा कि हाल ही में यूनेस्को ने अर्बन लैंडस्केप सिटी प्रोग्राम के तहत मध्य प्रदेश के किन दो स्थानों को अब शॉर्ट लिस्टेड किया है, सीधे यह प्रश्न आएगा। और फिर थोड़ा सा आप यूनेस्को के बारे में भी जानते रहें, थोड़ा सा ओरछा के बारे में भी जानते रहें। तो जैसे मध्य प्रदेश में बुंदेलखंड क्षेत्र, याद रखना बुंदेलखंड का प्लेटू है जो कि यूपी और एमपी दोनों में पड़ता है। तो ओरछा में क्या है, मंदिरों के लिए और महलों के लिए पूरी दुनिया में प्रसिद्ध है, लोग जाते हैं वहां पे पर्यटक देखने के लिए। यही कारण है कि यूनेस्को इसे शॉर्टलिस्ट किया है, जैसे कि इसको और भी अंतर्राष्ट्रीय स्तर का बनाया जा सके। तो दोस्तों बुंदेला राजा राजवंश हुआ करता था 16वीं शताब्दी में, यह राजधानी था। ओरछा में राजमहल, जहांगीर महल, राम राजा मंदिर, राय प्रवीण महल, लक्ष्मी नारायण मंदिर, ये भी महत्वपूर्ण है। कभी-कभी आर्ट एंड कल्चर के तहत भी प्रश्न बन सकता है। दोस्तों ग्वालियर, ग्वालियर का जैसा कि जानते हैं सिंधिया फैमिली से बिलोंग, यहाँ से, यहीं से बिलोंग करती है। ऐतिहासिक नगर 9वीं शताब्दी में स्थित स्थापित ग्वालियर गुर्जर प्रतिहार राजवंश, तोमर, बघेल, कछवाहों और सिंधिया राजवंश की राजधानी रहा है दोस्तों। तो विश्व धरोहरों की सूची में आने के बाद ग्वालियर का मानसिंह पैलेस बहुत सुंदर बना है, गुजरी महल, सहस्त्रबाहु मंदिर, जो एमपी का एग्जाम देते हैं उनमें इन सब खूब परीक्षाओं में आते हैं। तो मध्य प्रदेश पीसीएस से लेकर के मध्य प्रदेश की जो राज्य की जो सेवाओं से संबंधित जो एग्जाम होते हैं, ये सीधे पूछ लेता है कि गुजरी महल कहाँ है, सहस्त्रबाहु मंदिर कहाँ है, लक्ष्मी नारायण मंदिर कहाँ है। तो इस तरह से जो एमपी के छात्र होंगे वे इनको और अच्छे से देख लेंगे और प्लस SSC CGL के भी छात्र ये ध्यान रखेंगे यह किस क्षेत्र में पड़ता है। अब बढ़ते हैं नेक्स्ट, यूनेस्को के बारे में जान लीजिए कि यूनेस्को है क्या। बता चुका हूं कई बार, इसका हेडक्वार्टर पेरिस में है। इसकी जो है, जो हेड है आंद्रे अजोले हैं। इससे पहले इरीना बोकोवा हुआ करती थी। दोस्तों इसकी स्थापना 1945 में लंदन यूनाइटेड किंगडम हुई थी और इसका जो पेरेंट जो ऑर्गेनाइजेशन है United Nation Economic and Social Council है। ये हिंदी में दिया गया है, इसे ध्यान रखेंगे। नेक्स्ट है Central Zoo Authority recognise two zoos in the country. दोस्तों अभी हमारे देश के केंद्रीय पर्यावरण और वन एवं जलवायु मंत्री कौन है? प्रकाश जावड़ेकर। ये भी ध्यान रखिएगा, कभी-कभी मंत्रालय से भी प्रश्न आ जाता है। तो सेंट्रल जू अथॉरिटी ने अभी थर्टी सेवेंथ यानी सैंतीसवीं बैठक में देश के दो चिड़ियाघर को ध्यान रखना मान्यता दे दी है। और इसमें कौन-कौन से हैं? बिहार का राजगीर चिड़ियाघर सफारी और उत्तर प्रदेश के गोरखपुर में शहीद अशफाक उल्ला खान प्राणी उद्यान को मान्यता दी गई है। यह सीधे सीधे याद रखिएगा, सीधे आपकी परीक्षाओं में आएगा कि हाल ही में ध्यान रखना कि सेंट्रल जू अथॉरिटी ने किन राज्यों को या किन दो राज्यों के चिड़ियाघर को मान्यता दी है, ऐसे भी आ सकता है, या नाम दे देगा अशफाक उल्ला खान और राजगीर। तो इस तरह से दो तरीके से सेंट्रल जू अथॉरिटी ध्यान रखना, इसका हेडक्वार्टर न्यू दिल्ली में है दोस्तों, और यह भारत सरकार का एक निकाय है। It is also an affiliated member of the World Federation of Zoos and Aquariums. ये भी पॉइंट ध्यान रखना, इसको अंडरलाइन कर दे रहा हूं। और 1992 में यह स्टैब्लिश किया गया था 1991 एक्ट के तहत। एंड ये ध्यान है, it has been constituted under the wild life sanctuary wild life act 1972, यानी 1972 संरक्षण अधिनियम के तहत केंद्रीय चिड़ियाघर प्राधिकरण का गठन किया गया है। इसमें एक प्रेसिडेंट होता है, अध्यक्ष, 10 सदस्य होते हैं और एक सदस्य सचिव होते हैं। और इसका मुख्य उद्देश्य यह है कि वन्य जीव के संरक्षण में राष्ट्रीय प्रयास का मतलब प्रयास करना, इसको जो है जितने भी वहां पर जीव में पाए जाते हैं जानवर या जीव जंतु, उनकी रक्षा करना, उनको प्रोटेक्शन देना, ध्यान रखेंगे दोस्तों। नेक्स्ट टॉपिक है IMC 220 Indian mobile Congress 2020 का उद्घाटन आज हमारे देश के प्रधानमंत्री ने किया है दोस्तों। और इसमें एक और भी बहुत महत्वपूर्ण, पहले ही दिन हमारे जो रिलायंस के चीफ मुकेश अंबानी का नाम सुना होगा दोस्तों, तो मुकेश अंबानी जो promoter of the country's largest mobile company, Bharat की सबसे बड़ी मोबाइल कंपनी के प्रमोटर रिलायंस जियो के चेयरमैन हैं रिलायंस इंडस्ट्री के, उन्होंने अनाउंस कर दिया है कि 5G नेटवर्क इंडिया में लॉन्च कर दिया जाएगा। यानी कब?
21 की दूसरी तिमाही में इसे लॉन्च करने के लिए पूरी तैयारी हो चुकी है। जियो किफायती दर पर यानी सस्ती दरों पर 5G की शुरुआत करेगा और जियो 5G की तकनीक स्वदेशी होगी। सबसे बड़ी महत्वपूर्ण बात यह है, उन्होंने कहा कि भारत के प्रधानमंत्री ने जो आत्मनिर्भर भारत मिशन अभियान चलाया हुआ है, जियो की स्वदेशी 5G तकनीक प्रधानमंत्री के आत्मनिर्भर भारत मिशन की सफलता का गवाह है। This is the fourth time event has taken place in India. Every year the Mobile World Congress is held in Barcelona. ये भी पूछ सकता है जैसे कि विश्व मोबाइल कांग्रेस कहाँ पर आयोजित की जाती है, तो बार्सिलोना। ये कहाँ है दोस्तों? बार्सिलोना क्लब भी है फुटबॉल, सुना होगा ना। तो यह जो है बार्सिलोना स्पेन में है, स्पेन, हाँ याद रखना, स्पेन की कैपिटल मैड्रिड है। इंडियन मोबाइल कांग्रेस में 30 से अधिक देशों के 210 राष्ट्रीय और अंतर्राष्ट्रीय स्पीकर, करीब 3000 से अधिक प्रतिनिधियों के भाग लेने की उम्मीद है। दोस्तों आईएमसी 2020 में विभिन्न मंत्रालयों, दूरसंचार कंपनियों के सीईओ, वैश्विक सीईओ, हाँ ग्लोबल सीईओ, 5G तकनीक के expert, artificial intelligence, internet of things, data analytics and cloud and edge computing, blockchain, cyber security, ये सब लोग इसमें भाग ले रहे हैं, शिरकत कर रहे हैं दोस्तों। नेक्स्ट है अंतर्राष्ट्रीय मामले। अंतर्राष्ट्रीय मामलों में India and Israel hold talks on security and counter terrorism cooperation. दोस्तों देख रहे हैं कि भारत और इजराइल ने सोमवार को सुरक्षा और आतंकवाद विरोधी सहयोग पर वार्ता की है और यह बहुत ही अच्छी खबर है, कह सकते हैं, चूंकि इजराइल आप देख सकते हैं एक छोटा सा देश है, लेकिन अपने इर्द गिर्द को किसी भी देश को वहां नहीं फटकने देता है। फिलिस्तीन को तो जैसे वहां अगर वो एक मारता है तो वो उनके 10 सैनिकों की हत्या करने में तुरंत, मतलब कोई कोताही नहीं बरतता है। तो इजराइल और उसकी टेक्नोलॉजी, यहाँ के लोग भी बहुत ही विद्वान होते हैं दोस्तों। हिब्रू यहाँ की जो मेन है, जो कह सकते हैं ये लिपि है यहाँ की, ये ध्यान रखना। द टू कंट्रीज, यानी कह सकते हैं कि दोनों देशों ने सुरक्षा और आतंकवाद विरोधी उपायों के रणनीतिक क्षेत्रों में द्विपक्षीय सहयोग की समीक्षा की है दोस्तों, और साइबर सुरक्षा के मुद्दे पर भी चर्चा किए हैं, यानी the issues of cyber security was also discuss, दोनों देशों के बीच यह डिस्कशन। और दोस्तों यह 16वां दौर था वार्ता का विदेश सचिव के। स्टार्टअप, ऊर्जा और निवेश के सहयोग पर भी चर्चा की गई। बुंदेलखंड में जल संरक्षण में चलाए जा रहे साझा पायलट प्रोजेक्ट की प्रगति पर भी, चूंकि इजराइल की मदद से बुंदेलखंड, चूंकि दोस्तों याद रखना, यह अभी मैंने चर्चा की थी, बुंदेलखंड जो क्षेत्र है उत्तर प्रदेश और मध्य प्रदेश के बीच में स्थित है, यानी उत्तर प्रदेश मध्य प्रदेश की सीमा के अंतर्गत आता है, बुंदेलखंड का पठार है। दोस्तों यहाँ पर जल की समस्या है, तो जल संरक्षण, चूंकि लोगों के पास जमीन है लेकिन अनाज उगाने के लिए जल की व्यवस्था नहीं, सिंचाई इरिगेशन डेवलपमेंट नहीं हुआ है। तो दोस्तों यहाँ पर मदद कर रहा है कौन? इजराइल। तो इन सब पर भी चर्चा की गई। विश्वविद्यालय अनुदान आयोग इजराइल की समकक्ष संस्था के द्वारा जो अनुसंधान कर रहे हैं दोनों देश मिलकर, उन पर भी समीक्षा की गई। दोनों पक्षों ने कोरोना नामक महामारी की समस्या के समाधान के लिए भी एक दूसरे के अनुभवों को आदान प्रदान किया। और दोस्तों एक सबसे बड़ी बात कि वहां के इजराइल के प्रधानमंत्री ने, याद हो तो जब कोरोना स्टार्टिंग स्टेज में था तो हमारे देश के प्रधानमंत्री ने हाथ जोड़कर जब निवे-, जो संबोधन किया तो उन्होंने सबसे ज्यादा, मतलब वैश्विक स्तर पर नाम आया था, उन्होंने भी कहा कि देखिए भारत की संस्कृति ही कोरोना से बचा सकती, भारत की सभ्यता ही कोरोना से बचा सकती है, जो कि स-, हजारों सालों से हम लोग इसको अपनाए हुए हैं। और थोड़ा सा इजराइल के बारे में देख लीजिए, मानचित्र में है, भूमध्य सागर में स्थित देश है, इधर सीरिया है, ऊपर लेबनान है, गोलन हाइट्स, ये सब काफी चर्चित जगह है, ध्यान रखना। और ये वेस्ट बैंक, यही सबसे ज्यादा फिलिस्तीन और उसके बीच जो विवाद का विषय है। गाजा स्ट्रिप, यह इजिप्ट है इधर बगल में, ध्यान रखेंगे। जॉर्डन की कैपिटल अम्मान है, ये कैपिटल है, सीरिया की दमिश्क है और ये भूमध्य सागर है, ध्यान रखेंगे। और भूमध्य सागरी जलवायु भी यहाँ पाई जाती है दोस्तों। अब यहाँ पर देख सकते हैं कैपिटल है जेरूसलम, यहाँ की जो करेंसी है इजरायली शेकेल है, प्राइम मिनिस्टर हैं बेंजामिन नेतन्याहू और प्रेसिडेंट हैं रिवी, रियूवेन रिवलिन। अब बढ़ते हैं समाचारों में विभिन्न राष्ट्रीय और अंतर्राष्ट्रीय व्यक्तित्व में, यानी नेशनल इंटरनेशनल पर्सनालिटी में आज हम बात करेंगे अदार पूनावाला की। इन्हें जो है यह सीरम इंस्टीट्यूट ऑफ इंडिया के सीईओ हैं अदार पूनावाला। पहली बात इनका पिक्चर आप यहाँ पे देख सकते हैं। इन्हें एशियन ऑफ द ईयर चुना गया है दोस्तों। तो सिंगापुर की लीडिंग न्यूज़पेपर है द स्ट्रेट टाइम्स, ध्यान रखना ये भी जो प्रमुख अखबार क्या नाम है उसका, द स्ट्रेट टाइम ने पूनावाला सहित छह लोगों को इसके लिए चुना है। इन सभी ने कोरोना के खिलाफ लड़ाई में अहम भूमिका निभाई है। तो Serum Institute the world largest vaccine company based in Pune, हमारे देश में है, has joined hand with the University of Oxford, यानी University of Oxford and the British Swedish pharmaceutical company AstraZeneca का नाम सुना होगा, टू मैन्युफैक्चर कोरोना वैक्सीन। और the Serum Institute will mass produce the corona vaccine Covishield. हाँ, ये भी ध्यान रखना दोस्तों। The institute is also testing in India. Asian of the year चुना गया है। पुणे में स्थित यह वैक्सीन सीरम, यह इसका हिंदी में दिया गया है। ध्यान रखेंगे दोस्तों, अडार पूनावाला के पिता साइरस पूनावाला ने 1996 में सीरम इंस्टीट्यूट की स्थापना की थी और 2001 में अदार पूनावाला ने इस कंपनी को ज्वाइन किया और में ये सीईओ बने और उनका इंस्टीट्यूट गरीब देशों की मदद करेगा ताकि उन तक आसानी से कोरोना की वैक्सीन पहुंच सके। अब बढ़ते हैं नेक्स्ट, ये हमारे राष्ट्रीय व्यक्तित्व हैं सुशील मोदी जी, इनका पिक्चर आप देख रहे होंगे, बिहार के उप मुख्यमंत्री रहे हैं। लेकिन इस बार के चुनाव में हालांकि भारतीय जनता पार्टी और नीतीश सरकार, नीतीश कुमार की दोबारा दोहराई गई है सरकार, लेकिन फिर भी इन्हें राज्यसभा में लाया गया है और अब वहां दो उप मुख्यमंत्री हैं, चूंकि इनका कद अब काफी बढ़ चुका है, भारतीय जनता पार्टी के वरिष्ठ नेताओं में ही आते हैं। तो आफ्टर असेंबली, लोकसभा और एक सबसे महत्वपूर्ण देखिए इनका ये सबसे बड़ी चीज, ये एमएलए भी रह चुके हैं, लोकसभा सांसद भी रह चुके हैं, अब राज्यसभा सांसद और विधान परिषद से भी चुन के आ चुके हैं। तो दोस्तों यह बिहार के ऐसे तीसरे नेता हैं जो चारों सदन, जैसे केंद्र में लोकसभा और राज्यसभा, इसी तरह से राज्यों में क्या होता है विधानसभा, चूंकि बिहार में द्विसदनात्मक व्यवस्था है, बाई कैमरल असेंबली है, तो विधानसभा और विधान परिषद जिसको legislative council and legislative assembly दोनों के मेंबर रहे हैं दोस्तों। तो इस तरह से सुशील मोदी पहले, जैसे मोदी से पहले बिहार बीजेपी में कोई भी सदस्य अभी तक चारों सदन का सदस्य नहीं बना है। तो इस तरह से लालू यादव का नाम सुना होगा दोस्तों, सबसे ज्यादा समय तक बिहार पर शासन किया था उन्होंने भी। तो ये ध्यान रखना कि लालू प्रसाद यादव और पूर्व केंद्रीय मंत्री नागमणि चारों सदन के सदस्य रह चुके हैं। तो इस तरह से सुशील मोदी तीसरे और भाजपा के पहले ऐसे नेता बन गए हैं। 1990 में पहली बार ये विधानसभा सदस्य बने, 2004 में भागलपुर से ये लोकसभा सांसद बने और 2005 से अब तक सुशील मोदी बिहार विधानसभा के सदस्य रहे हैं। अब निर्विरोध चुने जाने के बाद वह राज्यसभा के सांसद भी बन गए हैं। और यह सीट कहां से खाली हुई थी? रामविलास पासवान का भी हाल ही में निधन हो गया था दोस्तों। और राज्यसभा ध्यान रखेंगे, मेंबर आर्टिकल 79 में क्या है? संसद है जिसके तीन अंग हैं, राज्यसभा, लोकसभा और राष्ट्रपति। तो आर्टिकल 80 में राज्यसभा होगी, आर्टिकल 81 में लोकसभा और आर्टिकल 52 में भारत का एक प्रेसिडेंट होगा। तो दोस्तों राज्यसभा इसको प्लेटफॉर्म ऑफ इंटेलेक्चुअल कहा जाता है, बुद्धिजीवियों का मंच कहा जाता है, इसका कभी भी विघटन नहीं होता है, ये ध्यान रखना दोस्तों। 3 अप्रैल उन्नीस सौ बावन को इसकी स्थापना हुई थी। वर्तमान में राज्यसभा के सभापति वेंकैया नायडू हैं। इसका कार्यकाल 6 वर्ष का होता है दोस्तों। एक तिहाई सदस्य हर 2 वर्ष पर रिटायर होते हैं दोस्तों। 245 मेंबर वाली राज्यसभा जिसमें 12 मेंबर्स को राष्ट्रपति मनोनीत करता है, नॉमिनेट करता है, जो कि किस क्षेत्र में काम कर रहे हों, विज्ञान, कला, साहित्य और समाज सेवा के क्षेत्र, यानी science, technology, science and technology, art, culture, social service में जो लोग मदद करते हैं उनको राष्ट्रपति मनोनीत करता है 12 सदस्यों को। तो इस तरह से राज्यसभा के लिए न्यूनतम आयु 30 वर्ष होनी चाहिए, जबकि लोकसभा के लिए 25 ईयर है। और राज्यसभा का जो सभापति कौन होता है? उपराष्ट्रपति होता है, जबकि उपराष्ट्रपति राज्यसभा का मेंबर नहीं होता है। लेकिन अगर कास्टिंग वोट देने की बात आए, निर्णायक मत देने की बात आती है, तो राज्यसभा का सभापति वोट दे सकता है। यह सारे फैक्ट है और तो आप पॉलिटी में पढ़ा ही होगा। नेक्स्ट है, हम लोग बात करते हैं बैंकिंग एवं वित्त संबंधी समाचारों में। बहुत ही अच्छी खबर आ रही है, import from China decreased and export increase. तो दोस्तों यह एक पहली बार एक देखने को मिल रहा है कि चीन से भारत को होने वाले निर्यात में बड़ी गिरावट आई है और यह 2020 के पहले 11 महीने में 13 फीसदी, ये ध्यान रखना 13 फीसदी घटा, डिक्रीज हुआ है। तो चीन के सीमा शुल्क विभाग ने आयात निर्यात के आंकड़े जारी किए हैं। इसके मुताबिक 2020 में 16 फीसदी यानी भारत ने 16 फीसदी निर्यात किया है और 13 फीसदी अब जाकर के फायदा। तो कारण क्या है कि पूर्वी लद्दाख क्षेत्र में आपने देखा था हमारे सैनिकों की भी मृत्यु हुई थी, उधर से भी सैनिक मारे गए थे, चीन के भी। तो इस तरह से लेकर के काफी विवाद की स्थिति उत्पन्न हो गई थी। ऐसे में भारत ने बहुत सारे सैकड़ों ऐप भारत ने बैन कर दिए, भारत लगातार बैन कर दिया। तो इस तरह से इस साल के 11 महीने भारत और चीन के बीच द्विपक्षीय यानी कह सकते हैं बाइलेटरल ट्रेड 78 अरब डॉलर का रहा और दोनों देशों का व्यापार 2019 में 92.68 अरब डॉलर रहा। तो सीमा शुल्क के आंकड़ों के अनुसार यानी कह सकते हैं कि नवंबर के दौरान करीब 59 अरब डॉलर मूल्य का निर्यात किया जो है चीन ने इस साल, और यह पिछले साल 2019 की तुलना में 13% कम है। तो यह अच्छा है, हालांकि भारत निर्यात किया है तो इससे भारत को फायदा हुआ है, क्योंकि चीन को नुकसान है। तो इस तरह आप देख सकते हैं कि भारत से चीन का आयात पहले 11 महीनों में 19 अरब डॉलर रहा और यह 2019 की इसी अवधि के मुकाबले 16% अधिक था। अब बढ़ते हैं पुस्तकें और पुरस्कारों में। आप देख रहे हैं ये पिक्चर किसका है, यह है हमारे महत्वपूर्ण लेखक हैं, पत्रकार भी हैं, राजकमल झा जी हैं। तो इनको जो है थर्ड, ध्यान रखना, Rajkamal Jha receive Rabindranath Tagore literature award. तो यह तीसरा अवार्ड है, ध्यान रखना, 2018 से स्टार्ट किया गया था। तो यह जो है इनको मिला है, इनकी जो उपन्यास है, इनका नॉवेल है the city and the sea के लिए तीसरे रविन्द्रनाथ टैगोर साहित्य पुरस्कार से इनको सम्मानित किया गया है दोस्तों। तो यह घोषणा आयोजक और प्रकाशक पीटर बुंडालो ने की है। कोविड नाइन्टीन महामारी के कारण पांच हजार डॉलर के यह पुरस्कार विजेता की घोषणा डेनमार्क के कोपेनहेगन में ऑनलाइन की गई है। और झा की किताब 2012 में निर्भया बलात्कार एवं हत्या मामले पर आधारित है, जिसे 10 किताबों में से प्रमुख इसे चुना गया है दोस्तों। पुरस्कारों की दौड़ में जो था कौन था, और अमिताभ घोष थे, गन आइलैंड, ये भी पुस्तक का नाम ध्यान रखना, निर्मला गोविंद राजन की टैबू और रणजीत हस्कोटे की जोना वेल, ये तीनों याद रखिएगा, महत्वपूर्ण है। और दोस्तों रविन्द्रनाथ टैगोर साहित्य पुरस्कार की स्थापना 2018 में अमेरिका के प्रकाशक बुंडालो ने विश्व शांति, साहित्य, कला और शिक्षा और मानवाधिकारों के मंच के तौर पर की थी। यानी दोस्तों इसी क्षेत्र के लोगों को यह पुरस्कार दिया जाएगा। तो पिछले वर्ष ब्रिटिश मूल के भारतीय उपन्यासकार राणा दास गुप्ता को उनके उपन्यास सोलो के लिए, तो पुराना भी याद रखिएगा क्योंकि कभी-कभी आरआरबी, एनटीपीसी, सीएचएसएल, SSC में एक साल पुराना भी दे देता है, तो पुराना वाला भी याद रखना दोस्तों। तो आगे बढ़ते हैं आज के खेल समाचारों में। दोस्तों ये देख रहे हैं पिक्चर, आप दिख रहा है फार्मूला रेस कार में जो है जेहान दारूवाला ने पहले ऐसे भारतीय हो गए हैं फार्मूला टू चैंपियन मिक शुमाकर और डेनियल टुम के खिलाफ रोमांचक मुकाबले में 22 साल के भारतीय सद की अंतिम फार्मूला वन ग्रां प्री की सपोर्ट रेस में शीर्ष पर रहे हैं। दोस्तों उनके जापानी साथी युकी सनोडा दूसरे स्थान पर, वह जेहन से 3.5 सेकेंड पीछे रहे, जबकि टिकटुम से तीसरे, टिकटुम किसने तीसरे स्थान पर रहे। तो इस तरह से जेहान ने है शीर्ष पे रहे। तो इनका नाम याद रखिएगा, सीधे पूछ लेगा किस खेल से संबंधित, ग्रैंड प्रिक्स से या कार रेसिंग से, ऐसे भी प्रश्न आ जाता है। तो जेहान दारूवाला ऐसे पहले भारतीय हो गए हैं फार्मूला टू रेस जीतने वाले। अब बढ़ते हैं दोस्तों बाला देवी, इनका पिक्चर आप देख रहे होंगे। Bala Devi Indian women's football, यानी Bala Devi became India's first female footballer to score goal in Europe. सोचिए बहुत बड़ी बात है। तो भारतीय महिला फुटबॉल स्टार बाला देवी दोस्तों यूरोपीय पेशेवर फुटबॉल लीग में गोल करने वाली देश की पहली महिला बन गई हैं। यानी Indian women's to football star Bala Devi became the country's first female player to score a goal in European professional football league. दोस्तों बाला देवी एक यूरोपीय क्लब के साथ पेशेवर अनुबंध पर हस्ताक्षर करने वाली पहली भारतीय महिला फुटबॉलर हैं, ये भी लाइन ध्यान रखना। और ये खिलाड़ी ने एक और इतिहास रचते हुए स्कॉटिश प्रीमियर लीग में मदरवेल वुमेन्स पर 9-0 की रोमांचक जीत में रेंजर्स वुमेन्स एफसी के लिए अंतिम गोल किया। और दोस्तों वर्तमान में भारतीय फुटबॉल टीम की कप्तान कौन है? आशा लता देवी हैं। और इन्होंने काफी तारीफ की है। उन्होंने कहा अगर बाला देवी का यही रिकॉर्ड रहा तो भारतीय टीम में उनका स्थान पक्का रहेगा और आगे वह खेल सकेंगी। अगला है दोस्तों महत्वपूर्ण दिवस में, आज बहुत ही महत्वपूर्ण दिवस है, SAARC, S A A R C, South Asia Association Regional Cooperation Day आज। दोस्तों आज ही के दिन 8 दिसंबर 1985 को स्थापना हुई थी सार्क की। तो दोस्तों यह दक्षिण एशिया के 8 देशों का यह आर्थिक और राजनीतिक संगठन है, इकोनॉमिक एंड पॉलिटिकल ऑर्गेनाइजेशन है। दोस्तों 8 दिसंबर 1985 को इसका हेडक्वार्टर काठमांडू नेपाल, और first SAARC conference was held in Dhaka, Bangladesh की कैपिटल ढाका में हुआ था दिसंबर में ही। और इसमें जो सदस्य कौन-कौन से हैं? बांग्लादेश, नेपाल, अफगानिस्तान, भारत, भूटान, श्रीलंका, पाकिस्तान, मालदीव हैं। दोस्तों 2007 में अफगानिस्तान जुड़ा था, पहले सात ही सदस्य हुआ करते थे। कुछ और फैक्ट हमने दिए हैं, इनको ध्यान रखना, इनको याद कर लेना, नोट कर लेना कि एक यहाँ पर 1 मार्च 2017 को पाकिस्तान के वरिष्ठ राजनयिक अमजद हुसैन बी सियाल सार्क के तेरहवें महासचिव के रूप में बने। इसके पहले अर्जुन बहादुर थापा थे, कहाँ के? नेपाल से थे। तो इस वर्ष 2014 में सार्क के महासचिव यह बने थे। कौन? अर्जुन बहादुर थापा। उसके बाद यह बने हैं पाकिस्तान के। और दोस्तों इसके पहले महासचिव कौन थे? तो अबुल एहसान, ध्यान रखेंगे बांग्लादेश के, जिनका कार्यकाल 1989 तक था। और पहली महिला मालदीव की ही हैं फातिमा धियाना सईद, कई बार परीक्षाओं में आया हुआ है। अभी तक सबसे ज्यादा जो महासचिव बने हैं इन आठों देशों में, तीन लोग बने हैं मालदीव से, दो लोग हमारे भारत से बने हैं, किशोर कांत भार्गव और शीलकांत शर्मा, दो लोग अध्यक्ष हैं या महासचिव रहे हैं। अब बढ़ते हैं, let us talk about some important fact. दोस्तों जैसे उस दिन हमने महात्मा गांधी की चर्चा की थी, आज हम लोग बात करेंगे दादा भाई Naoroji, grand old man of India, Bharat का कह सकते हैं राजनीति का पितामह इन्हें कहा जाता है दोस्तों। तो इनका जन्म 1825 को 4 सितंबर को बॉम्बे अंडर द ब्रिटिश राज, उस समय भाई ब्रिटिश शासन था, तो जन्म हुआ था। और दोस्तों ये पारसी धर्म से थे, पारसी धर्म से, और 11 वर्ष की अवस्था में इनका विवाह हो गया था गुलबाई से। दोस्तों दादा भाई नौरोजी ने स्कॉटलैंड यूनिवर्सिटी से एल्फिंस्टन कॉलेज में गणित और प्राकृतिक विज्ञान की पढ़ाई पूरी की थी। ध्यान रखेंगे mathematics and natural science. And in eighty five, in 1850 में, 1850 में यानी 25 ईयर ओल्ड थे, he was appointed as a teacher in this institution, यानी जहां पर पढ़े वहीं पर यह टीचर भी नियुक्त हो गए। दोस्तों दादा भाई नौरोजी कपास के व्यवसायी और प्रतिष्ठित निर्यातक भी थे। सोचिए अभी आगे एक बहुत ही महत्वपूर्ण फैक्ट आने वाला है। दोस्तों दादा भाई नौरोजी ने 1851 में रहनुमा मजदायन सभा, ये कई बार, ये वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है, इसको नोट कर लेना दोस्तों। तो और 1854 में पाक्षिक रस्त गोफ्तार नामक जो है प्रकाशन किया था, पत्र पाक्षिक पत्रिका का, जो ट्रू यानी ट्रूथ टेलर कहा जाता है। तो 1854 में रास्त गोफ्तार और 1851 में रहनुमा मजदायन सभा। दोस्तों वर्ष 1855 तक दादा भाई नौरोजी बंबई में गणित और प्राकृतिक विज्ञान के अध्यापक के रूप में भी काम किए। फिर 1855 में कामा एंड कंपनी के हिस्सेदार के रूप में दादा भाई नौरोजी वापस इंग्लैंड चले गए। और दोस्तों देखिए कि भारत से इंग्लैंड में कंपनी स्थापित करने वाले पहले ऐसे व्यक्ति थे। ध्यान रखेंगे दोस्तों, कामा एंड कंपनी की शाखा इंग्लैंड में खोलने के साथ ही दादा भाई नौरोजी ने कीर्तिमान स्थापित किया कि ब्रिटिश में किसी भारतीय कंपनी को स्थापित किया। लेकिन 3 वर्ष के बाद उन्होंने इस कंपनी से इस्तीफा दे दिया। फिर खुद का भी उन्होंने बनाया, उन्होंने नौरोजी एंड कंपनी के नाम से कपास निर्यात, कॉटन निर्यात करने वाली कंपनी की स्थापना की। अब देखिए ना, भारत का मानचेस्टर, जबकि हमारा देश कब से कॉटन उत्पादन कर रहा था, लेकिन इंग्लैंड जो है मैनचेस्टर शहर को डेवलप किया, हमारे यहाँ से कच्चा माल ले जाता था और उसका प्रयोग करते। यही कारण है कि उन्होंने जैसे धन धन निकासी का सिद्धांत दिया था, poverty and un British rule India इनकी पुस्तक का नाम था, ये भी ध्यान रखना दोस्तों। और यूनिवर्सिटी कॉलेज ऑफ लंदन में, फिर उसी समय इंग्लैंड में थे, तो गुजराती भाषा के ये अध्यापक भी नियुक्त किए गए। तो ब्रिटिश के समक्ष भारतीयों का दृष्टिकोण रखने के लिए दादा भाई नौरोजी ने 1867 में भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के पूर्ववर्ती ईस्ट इंडिया एसोसिएशन की स्थापना की थी, ये भी पॉइंट ध्यान रखना दोस्तों। 1874 में दादा भाई नौरोजी बड़ौदा के राजा के प्रधानमंत्री बने। इतना ही नहीं, 1885-88 तक वह बंबई विधान परिषद के सदस्य भी रहे। भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस की स्थापना से कुछ समय पहले सुरेंद्र नाथ बनर्जी के समान उद्देश्य वाले संगठन इंडियन नेशनल एसोसिएशन की भी स्थापना की थी। दोस्तों, इन 1886 में जब कांग्रेस और इंडियन नेशनल एसोसिएशन का जब विलय हो गया तो 1886 में भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के अध्यक्ष बने। 1885 में स्थापना हुई थी, याद रखना यह भी डेट यार, ट्वेंटी एट्थ ऑफ दिसंबर 1885 में कांग्रेस की स्थापना हुई थी, जिसके प्रथम अध्यक्ष फर्स्ट प्रेसिडेंट कौन था? डब्ल्यू सी बनर्जी थे, ध्यान रखेंगे दोस्तों। और 1886 में ये बने, फिर 1887 में दादा भाई ओ बदरुद्दीन तैयब जी बने। तो Dada Bhai Naoroji became the first British Indian MP to elected to the Liberal Party from Finsbury Central. ध्यान रखना, ये, ये भी ध्यान रखना कि कहां से सांसद चुने गए थे। तो पहले ब्रिटिश सांसद इवन एशिया के पहले व्यक्ति थे। फिर दोबारा 1906 में दादा भाई नौरोजी भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के अध्यक्ष बने और 92 ईयर ओल्ड 30 जून 1917 को इनका वारसोवा यानी दादा भाई नौरोजी का निधन हो गया, ब्रिटिश अधीन, ध्यान रखेंगे। तो यह काफी महत्वपूर्ण है। इन्होंने धन निकास का सिद्धांत दिया था, ड्रे-, ड्रेन वेल्थ थ्योरी दिया था, ध्यान रखेंगे। Poverty and un British rule India इनकी पुस्तक का नाम था। तो ये सब काफी कार्य, और याद रखना कि ये नरम दल के नेता थे, ये उदारवादी व्यक्तित्व के नेता थे। जब 1907 में कांग्रेस का विभाजन हुआ गरम दल और नरम दल में, extremist leader and moderate leader, तो ये मॉडरेट लीडर के साथ गए। अब बढ़ते हैं आप लोगों के प्रैक्टिस सेशन में, जो कि लगातार बहुत ही अच्छा उत्तर दे रहे हैं। आज उत्तर देने वालों में सोनिका खंडेलवाल, सुमेंदु, रवि मीना, सूरज उपाध्याय, सौरभ चौधरी, अश्विन प्रभा, अदिति रानू, मिस्टर गौरव सिंह, सरबरथा बनर्जी, मधु आशुतोष, विक्की, क्लियर कॉन्सेप्ट, ज्ञान रंजन साहू, मिली, शरीक अंसारी, सुदीक्षा सैलियान, इस तरह से काफी लोगों ने आज उत्तर दिया और बहुत ही अच्छा उत्तर सब लोगों ने दिया है। रोड दशरथ, टुनटुन कुमार, तो इन सब लोगों ने आज उत्तर दिया है। पहला क्वेश्चन आप लोगों के सामने है, which two places of Madhya Pradesh have been included in the list of world heritage cities by UNESCO under its urban landscape city programme. तो भोपाल और इंदौर, ग्वालियर और ओरछा, ज-, जबलपुर और ग्वालियर, या ओरछा और रीवा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, केंद्रीय चिड़ियाघर प्राधिकरण की सैंतीसवीं बैठक उत्तर प्रदेश के किन दो राज्यों के चिड़ियाघर को मान्यता दी गई है? ये भी हमने बताया था सैंतीसवीं थर्टी सेवन बैठक जो हमारे मंत्री थी प्रकाश जावड़ेकर ने घोषणा की। तो कौन कौन से? उत्तर प्रदेश और मध्य प्रदेश, उत्तर प्रदेश और बिहार, बिहार और झारखंड या बिहार और मध्य प्रदेश। नेक्स्ट है, मोबाइल वर्ल्ड कांग्रेस का आयोजन हर साल कहाँ होता है? उसी की तर्ज पर भारत चौथी बार इंडिया मोबाइल कांग्रेस 2020 का उद्घाटन आज ही हुआ है। तो बताएंगे आप, यहाँ पर हम बात कर रहे हैं मोबाइल वर्ल्ड कांग्रेस कहाँ पर? बार्सिलोना में, पेरिस में या जर्मनी में या ब्रिटेन में। नेक्स्ट क्वेश्चन है, what is the capital of Israel? Tehran है, यरूशलेम है, तिब्लिसी है, येरेवन है। तो दोस्तों इसमें ईरान, इजराइल, जॉर्जिया और आर्मेनिया, इन चार देशों की राजधानियां आपको बताना है। नेक्स्ट क्वेश्चन है पांचवा, सिंगापुर के प्रमुख अखबार द स्टेट्स टाइम्स इन ने किस भारतीय को एशियाई ऑफ द ईयर पुरस्कार से चुना है? अडार पूनावाला को, साइरस पूनावाला या हर्षवर्धन सिंह या किरण मजूमदार शाह को? नेक्स्ट क्वेश्चन है, सुशील मोदी किस राज्य से निर्विरोध राज्यसभा सांसद चुने गए हैं? उत्तर प्रदेश से, बिहार से, झारखंड से या मध्य प्रदेश? नेक्स्ट क्वेश्चन है, recently who has been awarded the third Rabindranath Tagore literature award? हाल ही में किसे तीसरे रविन्द्रनाथ टैगोर साहित्य पुरस्कार से सम्मानित किया गया है? वह राजकमल झा हैं, अमिताभ घोष हैं, निर्मला गोविंदराजन हैं और रणजीत हस्कोटे। तो दोस्तों इन लोगों की किताबों को भी याद रखिएगा, मैं बता चुका हूं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, जेहान दारूवाला का संबंध किस खेल से है? बिलियर्ड, कार रेसिंग, गोल्फ या टेनिस? नेक्स्ट क्वेश्चन है, सार्क दिवस कब मनाया जाता है? When is SAARC day celebrated? 5 December, 6 December, 7 and 8 December. Next question है, grand old man of India किसे कहा जाता है भारत में? गोपाल कृष्ण गोखले, दादा भाई नौरोजी, सुरेंद्र नाथ बनर्जी या बाल गंगाधर तिलक। तो इस तरह से दोस्तों आज हम लोगों ने चर्चा की और इस आपके उत्तर दीजिएगा। और आज का वीडियो और, अ, यहाँ की खबरें अगर अच्छी लगे तो दोस्तों प्लीज लाइक शेयर सब्सक्राइब करना ना भूलें और अपने दोस्तों को भी बताएं। थैंक यू दोस्तों।